कि मैं यहां पर रीशी प्रिशाद संभीलन के लिए आयूं मैं रिशी प्रिशाद की सेवा से जुड़ीू ही हूँ, मैं तब से जुड़ीू ही हूँ, जब मुझे टीवी की पिमारी हो गई थी मुझे बहुत जबर्दस डिप्रेशन हो गया था मैंने ना दस रिशी परशाद से सेवा शिरू करी हर संचनीवार को अभियान होता है और धाई हजार रिशी परशाद हर महीने बागते हैं आप ये देखे कि रिशी परशाद ऐसी है कि ये बापुजी का हिर्दे है आपको निडर होके भाहर निकलना चाहिए पंदरा तारिक को रानका रिशी परशाद का समेलन है और ज्यादा से जड़ा लोगों ने आना है और रिशी परशाद की सेवा करनी है जो रिशी प्रिषाद की सेवा करता है ना तो जो वो चाहता है बापू उसे वही देते हैं और मेरे पती की भी जौब चली गई थी तीन लाख रुपे कमाते थे मैंने ना संकल पर लिया पांच रसीधर बुप का पांच रसीधर भुग भरते ही गे पांच जगे से उनको अफर आया हर घली में हर घर में हमारे बापू की रिशी प्रिशाद होनी चाहिए बापु जी के पवित्य अंदावाद अश्रम में रिशी प्रिशाद सम्मिले का भग आयोजल हो रहा है और आपको इस आयोजिल का भर प्री विलाग लेना है, हरी हरी, हरोडो साधकों में हमें बापु ने चुना, तो हम कितने भागवान हैं, कि हम बापु की सेवा करते रहें, करते रहें, मर्ते दम तक हमें सेवा कर लिए, आप सब लोग भी आमंतिर थे, यह टाइम फिर वापस नहीं आएगा, तो नहीं हम लोग अपनी पूरी जान लगा देंगी, दिनियावालों जरा देख लेना, मेरे बापु का डंका बजेगा, और मेरे बापु की रिशी पुषाग हर जगे होगी, हर जगे, हर यूम, हर यूम, हर यूम,